हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? आप और आपका परिवार ठीक ठाक है ना भाई? दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मुख्यमंत्री साहब ने घोषणा कर दी है कि आपका जो सीईटी का पेपर है वो जून जुलाई में करवाने जाने की तैयारी है, या तो जून के लास्ट में या जुलाई के प्रथम सप्ताह में। लेकिन दोस्तों, जैसा मुख्यमंत्री साहब कह रहे हैं ऐसा तो नहीं होगा, लेकिन दोस्तों सीईटी का पेपर ज़रूर होगा, वो अगस्त तक पॉसिबल है, संभावना है मेरे अकॉर्डिंग। बाकी सीएम साहब ने घोषणा जून जुलाई की की है। तो दोस्तों पचास हज़ार भर्तियाँ की जाएगी इलेक्शन से पहले सीईटी के बेस पे। तो हरियाणा का हर युवा अब सीईटी की तैयारी कर रहा है। तो लेकिन नौकरी क्या है, लिमिटेड लोगों को मिलेगी। और <coughs> सीईटी में जो टॉपर होंगे ना, उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको आगे मिलेगी, जो टॉपर होंगे। ठीक है, सीईटी का टेस्ट तो पास करने वाले अनेक बच्चे हैं, लेकिन आपको टॉपर बनना पड़ेगा यदि आपको हर भर्ती के लिए अपॉर्चुनिटी चाहिए तो। तो यहाँ पे दोस्तों आपको बहुत अच्छे से तैयारी करनी पड़ेगी और आपने इसी के लिए लाइब्रेरी में बैठे बैठे साल दो साल अपने लगा दिए हैं तैयारी में मेहनत करते करते। अब दोस्तों आपने सिलेबस तो कवर कर लिया, लेकिन सिलेबस के बाद में आपको आपकी कितनी तैयारी हुई है वो आपको ज़रूर जांचना चाहिए, ज़रूर परखना चाहिए। तो हम आपको ये मौका दे रहे हैं दोस्तों, और इस मौके के रजिस्ट्रेशन करने के लिए केवल दो घंटे बचे हैं। अब 21 मई को ये टेस्ट होगा, हर शनिवार को टेस्ट लेते हैं वैसे हम। आप आपने पिछले टेस्ट नहीं दिए हैं तो आप पिछले वाले टेस्ट की क्वालिटी देखना एक बार, और जो हमारा कल टेस्ट होने जा रहा है इक्कीस मई को, उसके लिए यदि आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो केवल दो घंटे बचे हैं। अभी बारह से एक के बीच में रजिस्ट्रेशन बंद हो जाएंगे और फिर दो बजे एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे और एडमिट कार्ड आपको लेके आना है कल टेस्ट के लिए। और ये टेस्ट दोस्तों ऑफलाइन होता है, जैसे एचएसएससी में आप एग्ज़ाम देते हो ओएमआर के ऊपर, सेम वैसे ही फीलिंग में आपको यहाँ पे हम देंगे। ओएमआर आपको देंगे, पेपर आपको देंगे, ओएमआर पे आपको गोले भरने हैं, ठीक है, जिससे आपकी तैयारी में निखार आएगा। जो गलतियां आप कर देते हो वो गलतियां भी आपकी धीरे धीरे कम हो जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए, और हरियाणा में भाई इतिहास में पहली बार हो रहा है कि ऑफलाइन टेस्ट इतने बड़े स्तर पर ऑल हरियाणा लेवल पे। बहुत सारे सेंटर है जो अपने सेंटर लेवल पे वीकली टेस्ट लेते हैं, लेकिन सेंटर में क्या होता है दोस्तों, केवल आप 150 बच्चों के बीच में ये अपना कंपटीशन देखते हो। यहाँ पे जो आप अपना टेस्ट देते हो दो से तीन हज़ार बच्चों के बीच में अपना क्या है, अपनी तैयारी को आप देखते हो। और साथ में हम आपको सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस भी बताते हैं कि हिंदी में कितने हैं, मैथ में कितने हैं। तो जो भी साथी टेस्ट देना चाहता है अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा KTDT ऐप पे। केवल दो घंटे बचे हैं और शायद चालीस या पचास सीट बची हुई है, उसके बाद में रजिस्ट्रेशन समय से पहले भी बंद हो जाएंगे। ठीक है, तो ये एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों जो आपके साथ शेयर करनी थी। और KTDT ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद, भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।